Hello students, welcome to triple A Bright Academy. Students, जैसा कि आपको पता ही होगा कि Nobel peace prize twenty twenty का विनर डिक्लेयर हो चुका है, ठीक है। So Nobel peace prize twenty twenty मिला है World food programme को। तो आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि नोबेल पीस प्राइज है क्या, क्यों दिया जाता है, और यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि World food programme से जुड़े हुए क्या क्या ऐसे तथ्य हैं, कैसे क्या क्या ऐसे फैक्ट्स हैं जिनको लेकर पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्योंकि ये जरूरी नहीं है स्टूडेंट कि आने वाले एग्जाम में आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाए कि Nobel peace prize twenty twenty किसको मिला है। हो सकता है वो घुमा फिराकर कोई दूसरा क्वेश्चन यहां पर पुट अप कर लें। तो आज की वीडियो में हम उन्हीं सब चीजों पर चर्चा करेंगे। अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, please press the bell icon. तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अनाउंसमेंट के बारे में बात करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास ये अनाउंसमेंट कौन करता है कि नोबेल पीस प्राइज किसको मिलेगा। So that is done by the Norwegian Nobel Committee. जी हाँ, नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी हमारे पास डिसाइड करती है। ये फाइव मेंबर की कमेटी होती है, ठीक है, फाइव मेंबर की कमेटी रहती है जो डिसाइड करती है कि इस बार किसको नोबेल प्राइज हमारे पास दिया जाएगा। ओके, इस बार हमारे पास बहुत सारे कंटेंडर्स थे। आपको मैं बता दूं कि लगभग तीन सौ अठारह कैंडिडेट थे, थ्री हंड्रेड एटीन कैंडिडेट्स जिनका नॉमिनेशन था for the Nobel peace prize, जिसमें ग्रेटा थनबर्ग, डब्ल्यू एच ओ और बड़े बड़े नामी गिरामी नाम जो है वो शामिल थे। लेकिन यहां पर जो हमारे पास सिलेक्शन हुई है वो हुई है World food programme की, ठीक है। सिलेक्शन किसकी हुई है? That is of World Food Programme. So अब हम बात करें ये World food programme को अवार्ड क्यों मिला, तो यहां पर इन्होंने उस चीज को भी मेंशन किया है। अब आप थोड़ा, अब यहां से एक तरह से वीडियो आपकी मेनली स्टार्ट होती है, तो थोड़ा वर्ड्स पे फोकस कीजिएगा। देखिए वर्ड्स पे फोकस कीजिए किस लिए, for its contribution bettering the condition for peace in the conflict affected areas and acting as a driving force in efforts to prevent to use hunger as a weapon of war and conflict. देखिए स्टूडेंट, जनरली क्या होता है कि आपको टेररिज्म वगैरह कहां देखने को मिलेगा, ऐसी कंट्रीज में जहां पॉवर्टी ज्यादा है। क्यों? यहां पर क्या होता है कि लोगों को बहकाना और उनको टेररिज्म एक्टिविटी में या टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व करना ईजी रहता है। तो यहां पर आप देखिएगा कि हमारे पास World food programme का मेन ऑब्जेक्टिव ही क्या रहता है कि ऐसे एरियाज जहां पर प्रॉब्लम्स है वहां पर फूड को अवेलेबल कराना। अभी आप देखिएगा कि कोविड नाइनटीन के चलते पूरे वर्ल्ड में जो हंगर और पॉवर्टी की प्रॉब्लम है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो डब्ल्यू ई एफ पी का, World food programme का जो रोल है वो और ज्यादा क्रूशियल हो जाता है। अब देखिए यहां पर हुआ क्या है कि जब यहां पर डब्ल्यू एफ पी को, World food programme को नोबेल प्राइज मिला है, तो एक तो इसकी फाइनेंशियली हेल्प हो गई, ऑल्दो इतना बड़ी फाइनेंशियल हेल्प नहीं हुई क्योंकि जो प्राइज मनी होता है, ये भी आप याद रखेंगे, प्राइज मनी कितना होता है, that is nine million Swedish kronor, ठीक है, नाइन मिलियन स्वीडिश क्रोनर यहां पर प्राइज रहता है नोबेल प्राइज में। तो वैसे तो फाइनेंशियली इतनी बड़ी हेल्प नहीं हुई, लेकिन अब यहां पर इसको और ज्यादा डोनेशंस मिलने के चांसेस रहेंगे क्योंकि ये न्यूज में है, ठीक है। सो और ज्यादा डोनेशंस जो है वो World food programme को मिल सकती हैं आने वाले टाइम में, जस्ट because ये हमारे पास न्यूज में आ गया है। तो आपने याद रखना है कि नॉर्वे की आ, हमारे पास Nobel committee, the Norway Nobel committee जो है डिसाइड करती है, और ये कितने मेंबर कमेटी होती है, फाइव मेंबर कमेटी, ठीक है, फाइव मेंबर कमेटी हमारे पास रहती है। चलिए जी थोड़ा सा आगे बात करते हैं।
अब हम चीजों को समझेंगे थोड़ा और बेसिक में जाकर, बिल्कुल इनिशियल। अब नोबेल प्राइज किसकी याद में दिए जाते हैं? सारे के सारे नोबेल प्राइज हमारे पास सिक्स नोबेल प्राइज हैं। सारे के सारे नोबेल प्राइज हमारे पास अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिए जाते हैं। अल्फ्रेड नोबेल कौन सी कंट्री से थे? He is from Sweden. याद रखेंगे, इनकी नेशनैलिटी याद रखेंगे। ओके, बाकी नोबेल प्राइज पे स्टूडेंट हमारी वीडियोस आ जाएंगी, आप हमारे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो स्वीडन से ये थे। अब आप समझिए कि इन्होंने सबसे बड़ी इन्वेंशन क्या थी, इन्वेंशन क्या की थी? That is the invention of dynamite, ठीक है, जिसको एक्सप्लोसिव बनाने में यूज किया जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में पूछा जाता है, इवन रेलवे के एग्जाम में पूछा गया था लास्ट टाइम। सो डायनामाइट की इन्होंने इन्वेंशन की थी, लेकिन इनका इंटरेस्ट सोशल इश्यूज में भी था एंड पीस में भी, हमारे पास पीस मूवमेंट में भी कहीं ना कहीं ये एंगेज थे। सो, इनकी जो इंस्पिरेशन ये मानते थे वो थे हमारे पास बार्था वैन सटनर को, ठीक है। अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताना चाहूंगा रिलेटेड टू this personality, ठीक है, Bertha von Suttner. So she is from Austria, ठीक है, ये हमारे पास ऑस्ट्रिया से थी। इनके बारे में एक दो पॉइंट स्टूडेंट याद रख लीजिएगा, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बताने जा रहा हूं। इनको नोबेल प्राइज मिला था बार्था वैन सेटनर को in the year nineteen oh five, उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है, उन्नीस सौ पाँच में। And she is the second female second female after Marie Curie honoured with Nobel prize. लेकिन मैरी क्यूरी को तो साइंस की फील्ड में मिला था, तो she is the first female who won Nobel Peace Prize, ठीक है, फर्स्ट फीमेल जिसको नोबेल पीस प्राइज मिला था। तो ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आपको बताना चाहिए, ऑस्ट्रिया से थी ये, ठीक है। चलिए जी आगे हम बात करते हैं स्टूडेंट। अब आपको ये यहां पर थोड़ा सा चीजों के बारे में बताना चाहिए कि इन्होंने पीस मूवमेंट चलाई थी, बार्था वैन सेटनर ने पीस मूवमेंट चलाई थी यूरोप में, और peace was the fifth and the final prize. अब यहां पर थोड़ा सा आपको कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट देखने को मिलेगी कि peace was the fifth and the final prize that Nobel mention in his will. Actually हमारे पास अल्फ्रेड नोबेल अपनी विल में, अपनी वसीयत में मेंशन करके गए थे कि मेरे मरने के बाद मेरे मरने के बाद नोबेल प्राइजेस दिए जाएं पांच कैटेगरीज में, ठीक है, पांच कैटेगरीज में। और पहला नोबेल प्राइज कब दिया गया था? दस दिसंबर उन्नीस सौ एक को, ठीक है, in the category of physics. पहला नोबेल प्राइज यहां पर फिजिक्स में दिया गया था, फर्स्ट नोबेल प्राइज। अब आप कहेंगे कि यहां पर तो पांच लिखा हुआ है, जबकि एक्चुअल में तो नोबेल प्राइज कितने हैं? एक्चुअली में नोबेल प्राइज हमारे पास छह हैं, तो ये छठा नोबेल प्राइज कहां से आ गया? तो जो सिक्स नोबेल प्राइज है स्टूडेंट, वो हमारे पास लेटर ऑन ऐड किया गया था, that is Nobel prize in economics. अब ये भी क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास, याद रखिएगा कि लेटर ऑन कौन सा नोबेल प्राइज ऐड किया गया। So that is Nobel prize in economics, ठीक है। इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज है वो हमारे पास नाइनटीन सिक्सटी नाइन में कब कब ऐड किया गया, याद रखेंगे स्टूडेंट, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में फर्स्ट टाइम अवार्ड किया गया नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स। तो ये मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी वसीयत में सिर्फ पांच नोबेल प्राइज का जिक्र किया था, ठीक है, लेकिन अभी नोबेल प्राइज कितने दिए जाते हैं? छह। देखिए एक चीज और मैं आपको बता दूं, जो पांच नोबेल प्राइज हैं वो हमारे पास स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं, except Nobel prize for peace, ये एक्सेप्शन है। नोबेल प्राइज फॉर पीस जो है वो हमारे पास नॉर्वे की पार्लियामेंट डिसाइड करती है, ठीक है। सो हमारे पास बाकी के जो प्राइज हैं सॉरी वो स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं, और जो हमारे पास नोबेल पीस प्राइज है वो ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है, ठीक है। हमारे पास ये याद रखिएगा, नॉर्वे की कैपिटल है ओस्लो, तो वहां की जो पार्लियामेंट है, ठीक है। अब आप यहां पे देखिए, the Nobel Peace Prize awarded by the committee elected by the Norwegian parliament. Norwegian parliament को हम स्ट्रॉन्जिंट के नाम से भी जानते हैं। तो यहां पर पार्लियामेंट से पांच मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है, पांच मेंबर की एक कमेटी बना दी जाती है जो ये सिलेक्ट करती है कि किसको नोबेल प्राइज मिलेगा, ठीक है। लगे हाथ आप एक चीज और याद रखिएगा कि हमारे पास अभी राइट now Norway की प्राइम मिनिस्टर का नाम, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर का नाम, तो वो भी है, मैं आपको बता दूं कि नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर हैं अर्ना सोलबर्ग। जल्दी से क्विक रिकैप ले लेते हैं जो भी हमने अभी तक पढ़ा। हमारे पास अल्फ्रेड नोबेल नाम के एक पर्सन थे, ठीक है, कहां से थे? He is from Sweden. सबसे बड़ी इन्वेंशन उन्होंने किस चीज की की थी? उन्होंने इन्वेंशन की थी डायनामाइट की। और मरते मरते उनके पास बहुत सारा पैसा था, एक हमारे पास साइंटिस्ट थे तो बहुत पैसा था उनके पास, अच्छा खासा पैसा कमाया था, तो उन्होंने अपनी वसीयत में लिखा कि मेरे मरने के बाद मेरा जो भी पैसा है उससे हमारे पास एक नया प्राइज मैकेनिज्म स्टार्ट किया जाए, नोबेल प्राइज का मैकेनिज्म, और पांच कैटेगरीज में नोबेल प्राइज दिए जाए जो जिन्होंने ह्यूमैनिटी को सर्व किया है। तो सबसे पहला नोबेल प्राइज कब दिया गया? हाँ जी, दस दिसंबर उन्नीस सौ एक को फिजिक्स की कैटेगरी में। फिर हमारे पास नाइनटीन सिक्सटी नाइन में एक नया नोबेल प्राइज एड ऑन हुआ, that is Nobel Prize in economics. ये बात आप याद रखेंगे, स्टार्टिंग में पांच थे, बाद में छह हुए। नोबेल प्राइज जो है हमारे पास, हमने बात की कि पांच नोबेल प्राइज आपको स्वीडन में मिलेंगे, लेकिन नोबेल प्राइज फॉर पीस जो है वो हमारे पास ओस्लो नॉर्वे में मिलेगा, क्योंकि उसको सिलेक्ट करती है नॉर्वे की पार्लियामेंट, और नॉर्वे की पार्लियामेंट को आप स्ट्रॉन्जिंट के नाम से जानते हैं। और यहां पर राइट now कितने मेंबर सिलेक्ट करते हैं कि नोबेल पीस प्राइज किसको मिलेगा? पांच मेंबर सिलेक्ट करते हैं। प्राइम मिनिस्टर का नाम याद रखेंगे, प्राइम मिनिस्टर का नाम है अर्ना सोलबर्ग। चलिए जी, अब हम बात करेंगे उस ऑर्गेनाइजेशन की जिसको हमारे पास इस बार जो है अवार्ड मिला है, ठीक है। पहली बात तो आपने नाम देख लेना है, that is World Food Programme. तो ये तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, ये फूड असिस्टेंस ब्रांच है। That is, एक चीज याद रखिएगा student, it is not a specialised agency of U N. ये यू एन की कोई स्पेशलाइज्ड एजेंसी नहीं है। It is a assistance branch of United Nation and world largest humanitarian organisation addressing the hunger, promoting food security, ठीक है, हंगर के लिए एड्रेस कर रही है, फूड सिक्योरिटी को एक तरह से प्रमोट कर रही है, ठीक है। फिर according to W F P, World Food Programme के अकॉर्डिंग क्या बताया गया है कि फूड असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं इक्यानवे पॉइंट एक मिलियन, इक्यानवे पॉइंट चार मिलियन पीपल को। आप सोच के देखिए कितना बड़ा फिगर है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहां है? रोम में। एक बात और स्टूडेंट, गलती से भी आप World food programme को हमारे पास एफ ए ओ के साथ कंफ्यूज मत कीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन में हो सकता है आपको World food programme के साथ एफ ए ओ का बारे में भी पूछ लिया जाए। तो आपको मैं यहां पर बता दूं स्टूडेंट, हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जो एफ ए ओ है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसका हेडक्वार्टर भी रोम इटली में है, ठीक है, उसका हेडक्वार्टर भी रोम इटली में है। लेकिन there is a difference between F A O and W F P. So what is the basic difference, ये बहुत से लोगों को नहीं पता कि W F P में और एफ ए ओ में क्या डिफरेंस है। सो बोथ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो हमारे पास यूनाइटेड नेशन के अंडर काम करती हैं, लेकिन एफ ए ओ एक स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन है। याद रखिएगा, F A O is one of the specialised organisation, ठीक है, स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और जबकि हमारे पास W F P is a programme under U N D P, ठीक है, ये यू एन डी पी का एक हिस्सा है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम का एक हिस्सा है। तो ये बात आप याद रखिएगा, it's a specialised agency F A O, ठीक है। अब इन दोनों के काम करने में डिफरेंस देख लेते हैं। वैसे तो दोनों का काम फूड अवेलेबल कराना है, लेकिन world food programme का मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहता है, ऐसे जगहों पर फूड अवेलेबल कराना, प्रोवाइडिंग न्यूट्रिशन हमारे पास ऐसे जगहों पर जहां पर इमरजेंसी लाइक सिचुएशंस है, ठीक है। इमरजेंसी लाइक सिचुएशंस, अभी आपको थोड़ा सा क्लैरिटी हो जाएगी जब मैं आगे इसके प्रोग्राम्स आपको समझाऊंगा। मान लीजिए कोई इमरजेंसी सिचुएशन है जहां पर फूड से फूड को लेकर एकदम से स्कैरिसिटी और प्रॉब्लम आ गई है, तो वहां पर कौन काम करता है, World food programme. याद रखिएगा, इमरजेंसी सिचुएशंस को टैकल करने के लिए World food Programme. और एफ ए ओ मेनली फोकस करता है ऐसी चीजों पर जैसे एग्रीकल्चर के अंदर हम कैसे इंप्रूवमेंट लेकर आए, ठीक है, और एग्रीकल्चर जो हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट उसके अंदर आए, इस तरह से अलग अलग चीजों पे एफ ए ओ फोकस करता है। मतलब कि एफ ए ओ का ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, एफ ए ओ का काम करने का जो एरिया है वो ब्रॉड है, और W F P हमारे पास मेनली काम करता है इमरजेंसी सिचुएशंस में फूड अवेलेबल कराने के लिए। तो do remember the difference. और दोनों ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर स्टूडेंट्स रोम इटली में है, ठीक है, दोनों ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर रोम इटली में है, तो कंफ्यूज मत होइएगा एफ ए ओ और W F P को लेकर। अगर हम बात करें बेसिक इंफॉर्मेशन भी थोड़ा सा देख लेते हैं जो पूछी जा सकती है पेपर में। W F P हमारे पास कब एस्टेब्लिश हुई थी? नाइनटीन सिक्सटी वन में। Do remember after the nineteen sixteen food and agriculture conference. अब देखो स्टूडेंट, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट, कॉन्फ्रेंस किसकी हुई थी? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की। तो एफ ए ओ इसका मतलब पहले से ही एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग एक बॉडी थी, ठीक है। अगर हम समझे यहां पर तो एफ ए ओ तो पहले से ही एक एग्जिस्टिंग बॉडी थी। तो अब आप समझिए कि उसकी कॉन्फ्रेंस होती है और उस कॉन्फ्रेंस में हमारे पास हमें देखने को मिलता है कि हमारे पास W F P को एस्टेब्लिश कर दिया गया। तो नाइनटीन सिक्सटी वन में एस्टेब्लिश हुई। अब इसने अपना पहला प्रोग्राम लॉन्च किया था नाइनटीन सिक्सटी थ्री में, supporting the Nubian population in Wadi Halfa in Sudan. अब देखो सूडान में उस समय प्रॉब्लम चल रही थी, इमरजेंसी थी फूड अवेलेबल कराने के लिए। सो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को इसने स्पॉन्सर किया था नाइनटीन सिक्सटी थ्री में। अभी आपको सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट में से एक और याद रखना है क्या, कि इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है। सो, इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं डेविड बीजली, ठीक है। कहां से हैं डेविड बीजली? वो अमेरिका से हैं। नेशनैलिटी भी पूछी जा सकती है, पेपर में पूछ सकते हैं ना कि अभी आप बताइए W F P के World food Programme के जो डायरेक्टर हैं डेविड बीजली, वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? So he is from America, ठीक है। World Food Programme chief goal is to end hunger and attain food security by twenty thirty. One of the most important point कि ये हमारे पास हंगर को खत्म करने के लिए और फूड सिक्योरिटी को अटेन करने के लिए टारगेट लेकर चल रहे हैं ट्वेंटी थर्टी। अब वाई, देखिए स्टूडेंट, इसमें थोड़ा सा मेरे को आपको एक और चीज पे फोकस कराना पड़ेगा। जो हमारी रेगुलर वीडियोस बच्चे अटेंड करते हैं उन्हें तो ये पता ही होगा कि यूनाइटेड नेशन ने दो हज़ार पंद्रह में एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है। यू एन ने क्या कहा था कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अटेन करेंगे, जिसमें सत्रह गोल्स थे, सेवनटीन गोल्स थे जिनको अटेन करने की, जिनको अचीव करने की बात की गई थी यू एन के द्वारा। उन सत्रह गोल में से एक गोल था टू एंड हंगर, जो भुखमरी को है जो पूरे विश्व से खत्म करना। और उसके लिए टारगेट इन सभी गोल्स के लिए कितना रखा गया है, इन सत्रह गोल्स के लिए टारगेट कौन सा ये रखा गया है, ट्वेंटी थर्टी, दो हज़ार तीस। तो मैं आपसे यहां पर एक और क्वेश्चन पूछ सकता हूं कि World food programme जो है वो हंगर को एलिमिनेट करना चाहता है, उसके लिए टारगेट ईयर कौन सा है? तो आप याद रखेंगे कि that is also aligned with, हाँ जी, sustainable development goal, so that is twenty thirty. तो आंसर क्या हो जाएगा, दो हज़ार तीस। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फिर फंक्शनिंग की अगर मैं बात करूं, वर्ल्ड world food programme का जो ऑपरेशन है उसको पैसे कहां से मिलते हैं, फंडिंग कहां से आती है? तो यहां पर क्या होता है स्टूडेंट, वॉलंटरी डोनेशंस मिलती है। और आप यकीन मानिए कि जब हमारे पास नोबेल पीस प्राइज इस एजेंसी को मिला है तो इसकी जो रेपुटेशन है वो कहीं ना कहीं आपको इंप्रूव होती दिखाई देगी, ठीक है। और इससे क्या होगा, इससे वर्ल्ड वाइड ये लाइट में आएगी और अल्टीमेटली इसको और डोनेशंस जो है वो मिलती हुई दिखाई देंगी। So that is one of the good sign. अच्छा हुआ कि हमने डब्ल्यू एच ओ जैसी एजेंसी को नहीं चुना जो फेलियर एजेंसी साबित हुई है during the COVID nineteen pandemic. इसने लोगों की किसी भी तरह से कोई बड़े लेवल पर हेल्प नहीं की। कोविड नाइनटीन के टाइम पर डब्ल्यू एच ओ जो है वो फेलियर साबित हुई है। Okay, so principally from the government of the world, और सबसे ज्यादा इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन किसकी तरफ से मिलता है, यू एस गवर्नमेंट की तरफ से। ये भी आपको मैं बता दूं कि सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन हमारे पास World food programme को कहां से मिलता है, from U S government. So it workly closely with Food and Agriculture Organization, तो ये उसके साथ ही मिलकर काम करती है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। और एक और एजेंसी है स्टूडेंट हमारे पास, that is International Fund for Agriculture Development. अब देखो स्टूडेंट, एक और एजेंसी का नाम आ गया International Fund for Agriculture Development, जिसको हम I F A D के नाम से जानते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट, इन तीनों ऑर्गेनाइजेशंस का जो हेडक्वार्टर है स्टूडेंट वो रोम इटली में है। फूड को लेकर हमारे पास यूनाइटेड नेशन की तीन इंपॉर्टेंट एजेंसीज जो हैं वो हमारे पास कहां से ऑपरेट कर रही हैं, रोम से। रोम is in Italy, ठीक है, रोम इटली से ऑपरेट कर रही हैं। देखिए एक इंटरेस्टिंग पॉइंट और मैं आपको बता दूं कि I F A D का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि जो रूरल एरियाज में जो फार्मर्स हैं, जो रूरल एरियाज में जो फार्मर्स हैं स्पेशली उनकी नीड्स को टैकल करना, रूरल एरियाज में जो पीपल हैं उनको फूड अवेलेबल कराना। So that is the main areas of I F A D. लेकिन हमारे पास जैसा कि मैंने बताया ये इमरजेंसी सिचुएशंस को टैकल करता है, इमरजेंसी लेवल पर फूड अवेलेबल कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहती है, that is the responsibility of World Food Programme. और एफ ए ओ हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करता है, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की बात करता है, क्लाइमेट चेंज से एग्रीकल्चर को बचाने की बात करते हैं। तो इसका एक बहुत ही ब्रॉड एरिया ऑफ वर्क है, ठीक है।
Food and agriculture organisation का। अब हम बात करें अगर W F P की और इंडिया की, तो थोड़ा सा इसमें भी आप को एक दो क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, तो वो भी आप थोड़ा सा समझ लीजिए, ठीक है। हमारे पास जो आपको चीजें पता होनी चाहिए, देखिए स्टूडेंट, हमारे पास World food programme in India, तो W F P ने इंडिया में काम करना शुरू किया था नाइनटीन सिक्सटी थ्री से, ठीक है। Transitioning from food distribution to technical assistance, technical assistance वगैरह भी प्रोवाइड करना इसने शुरू किया। अगर हम भारत में बात करें फूड अवेलेबिलिटी की, तो आपको थोड़ा जानकर हैरानी होगी और दुख भी होगा, वो क्या कि इंडिया का रैंक एक सौ दो था out of one hundred seventeen country on global hunger index, यानी हम बहुत पिछड़े हुए हैं। इवन आप देखेंगे कि पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसी कंट्रीज भी इंडिया से आगे हैं, मतलब कि हमारी हालत जो है वो बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसी कंट्री से भी खराब है, ठीक है। हमारी नेबरिंग कंट्रीज आप देख सकते हैं, कंपैरिजन यहां पर दिखाया गया है। दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट है, दो हज़ार बीस के भी रिपोर्ट आना बाकी है जब मैं वीडियो बना रहा हूं, तो आप ये देख सकते हैं कि यहां पर इंडिया की रैंकिंग एक सौ दो है। तो आप यहां पर देखिए, इसी वजह से हमारे पास W F P का और F A O का रोल और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया में, ठीक है। इन दोनों एजेंसीज का रोल जो है वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। So W F P aims to enable most of the vulnerable people of India to meet their minimum food requirement, कि वो अपनी मिनिमम फूड रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर सके। Okay, so do remember that particular point. So global hunger index में इंडिया का रैंक अभी बहुत पीछे चल रहा है। अब जो कुछ पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए, मतलब कि जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट हैं, आपसे पूछे जा सकते हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए जी, हमारे पास पहला पॉइंट कि दो हज़ार सत्रह में हमारे पास World food Programme ने एक एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, बिल्डिंग ब्लॉक्स प्रोग्राम। तो upsc और हमारे पास अलग जो state government state civil services exam है, वो ऐसी स्टेटमेंट वगैरह देकर आपसे पूछ सकते हैं कि ये स्टेटमेंट आप बताइए ट्रू है या फॉल्स है, ऐसा कुछ। सो World food Programme ने एक बिल्डिंग ब्लॉक्स प्रोग्राम लॉन्च किया था। इसमें खास बात क्या थी, इसमें इन्होंने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज किया। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बहुत क्वेश्चन आता है, जो बिटकॉइन में यूज हुई थी सबसे पहले बड़े लेवल पे। इसमें इन्होंने क्या किया था, पैसा देना शुरू किया था उन लोगों को जिनके पास फूड नहीं था। अब पैसा लेने के लिए सब आ जाएंगे, डिस्ट्रीब्यूट मनी फॉर फूड। अब लेकिन वहां पर इन्होंने क्या किया था, आई स्कैनिंग का यूज किया था, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए, ठीक है। And the Syrian refugees in Jordan, किसकी हेल्प की थी इन्होंने, जो सीरिया के रेफ्यूजीज जो जॉर्डन में रह रहे थे। अब आप देखिए कि इमरजेंसी सिचुएशन में फूड सप्लाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे। सो बिल्डिंग ब्लॉक प्रोग्राम हमारे पास किसका प्रोग्राम था, बड़ा प्रोग्राम था, that is the programme of World Food Programme, ठीक है। इनका एक प्रोग्राम था बिल्डिंग ब्लॉक्स, और इसमें इन्होंने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज किया था, ठीक है। फिर हमारे पास दो हज़ार बीस में World food Programme ने हमारे पास बारह मिलियन यमन के लोगों को फीडिंग करने का प्रोग्राम शुरू किया, जो कि हाउथी फोर्सेस। अब ये याद रखना, ये हाउथी एक रेबल फोर्सेस है, एक मिलिटेंट ग्रुप है, कहां पर एक्टिव है, यमन में, ठीक है। रेबल फोर्सेस है जो यमन में एक्टिव है। तो यहां पर लोगों को फूड प्रोवाइड किया था हमारे पास किसने, World food Programme ने। एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट जो सबसे रेलिवेंट और सबसे इंपॉर्टेंट है, इन्होंने क्या कहा कि पूरे वर्ल्ड में आप हंगर मैप बनाओ कि कहां कहां पे लोग भूखे हैं।
ठीक है, WFP ने क्या कहा कि पूरे वर्ल्ड में एक हंगर मैप बनाओ, और आपको पेपर में पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड हंगर मैप बनाने के लिए कौन सी एजेंसी काम कर रही है। ऑप्शन में आपको एफ ए ओ का नाम दे देंगे, डब्ल्यू ई पी का नाम दे देंगे, अलग अलग एजेंसीज का नाम दे देंगे। तो आपने याद रखना है अलीबाबा क्लाउड, ये अलीबाबा चाइना की कंपनी है, ई कॉमर्स की कंपनी है, उसकी एक सब्सिडरी है, उसकी एक आर्म है Alibaba cloud. So Alibaba cloud और WFP मिलकर, यानी world food programme और हमारे पास अलीबाबा मिलकर क्या करेंगे, हमारे पास वर्ल्ड हंगर मैप को डेवलप करेंगे, जिसमें बताया जाएगा कि कहां कहां पर भूखमरी बहुत ज्यादा। तो do remember that point, that is important and relevant for your exam. फिर अब हम थोड़ा सा नोबेल प्राइजेस के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि over the period of time किस किस को नोबेल प्राइज पीस प्राइज मिला है। सो, दो हज़ार उन्नीस में आप देखेंगे कि नोबेल पीस प्राइज मिला था आबी अहमद को, ठीक है। Abiy Ahmed he is from Ethiopia, Ethiopia के प्रेसिडेंट थे ये, ठीक है। फिर हमारे पास दो हज़ार अठारह में आप देख सकते हैं डी मुकागे और नादिया मुराद, जो कि हमारे पास अलग अलग कंट्री से थे, Democratic Republic of Congo and Iraq, तो इनकी ह्यूमैनिटेरियन वर्क्स के लिए इनको यहाँ पर ये अवार्ड मिला था। तो दो हज़ार सत्रह में एक एजेंसी को मिला था International Campaign to Abolish Nuclear Weapon, I CAN. अच्छा, इसमें इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि दो हज़ार चौदह में हमारे पास कैलाश सत्यार्थी को नोबेल प्राइज मिला था, तो peace prize, Nobel peace prize जो है कैलाश सत्यार्थी, और उन्होंने शेयर किया था मलाला यूसुफजाई के साथ। तो इंटरेस्टिंग पॉइंट आपने याद रखना है कि दो हज़ार चौदह में इंडियन को नोबेल प्राइज मिला था, और वो इंडियन कौन थे हमारे पास, Kailash Satyarthi. Do remember that point, that is important. अच्छा, अगर हम बात करें आ, इंडिया से सबसे पहले Nobel prize peace peace category में, स्पेशली पीस कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं, मदर टेरेसा को मिला था, लेकिन Mother Teresa natural born citizen नहीं थे इंडिया के। तो फर्स्ट नेचुरल बॉर्न सिटीजन अगर आपसे पूछ लेना कि फर्स्ट नेचुरल बॉर्न सिटीजन कौन थे जिनको पीस में इंडिया की तरफ से नोबेल प्राइज मिला, तो वो कैलाश सत्यार्थी थे। हाँ, इससे पहले मदर टेरेसा को मिल चुका है, लेकिन वो नेचुरल बॉर्न इंडियन सिटीजन नहीं है। ये एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए जी, अब एक इंटरेस्टिंग, बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट और बता दूं मैं आपको कि आपको सुनकर थोड़ी हैरानी होगी कि डोनाल्ड ट्रंप जो है, डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट किया गया है हमारे पास नोबेल पीस प्राइज दो हज़ार इक्कीस के लिए। अब याद रखिएगा, ये गलती मत कर देना, दो हज़ार इक्कीस के नोबेल प्राइज के लिए डोनाल्ड ट्रंप को हमारे पास पीस प्राइज के लिए डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट किया गया, क्योंकि बीस वाला तो ऑलरेडी दिया जा चुका है, ठीक है। अब क्यों नॉमिनेट किया गया उसका रीजन भी सुन लीजिए। इन्होंने इसराइल और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बीच में एक पीस एग्रीमेंट साइन करवाया है, उसमें इनका मेन रोल रहा यूनाइटेड अरब एमिरेट, ठीक है, और इसराइल के बीच में एक पीस एग्रीमेंट जिसको अब्राहम अकॉर्ड का नाम दिया गया है। तो याद रखना, पेपर में आपसे ऐसा नाम देकर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो अब्राहम अकॉर्ड जो है वो कौन सी दो कंट्रीज के बीच में साइन हुआ है? Abraham Accord is signed between U A E and Israel. एक शांति समझौता है यू ए ई और इसराइल के बीच में, और इसमें एक अहम योगदान प्ले किया था अभी यू एस के करंट प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने, और इसी वजह से इनको दो हज़ार इक्कीस के हमारे पास नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया है। ये जरूरी नहीं है कि इनको प्राइज मिले, क्योंकि नॉमिनेशन में तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया भी है कि अगर मैं इसी बार की बात करूं तो तीन सौ अठारह नॉमिनेशन से दो हज़ार बीस के नोबेल पीस प्राइज के लिए, और उसमें से मिला किसको है? You know very well, World Food Programme को। So that's all for the day student. आशा करता हूं आपको सब अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like, please like and subscribe our channel. Thank you, have a nice day.